Hello and welcome to CompuHelp. अपने इस वीडियो में देखेंगे, यहाँ लिखा है write a program to print the following pattern A A B A B C. ये वाला पैटर्न यहाँ पर प्रिंट करना आपको, ये पिरामिड वाला, using nested for loop, nested for loop का यूज़ करके। अब यहाँ पर दिया गया है जैसे hash include S T D I O dot H, ये हेडर फाइल और यहाँ पे मेन फंक्शन। और यहाँ पे ऑलरेडी हमने एक प्रोग्राम लिख के रखा ही हुआ है जिसमें हमने कुछ पैटर्न प्रिंट किया हुआ है। इसको अगर चला के देखें तो ये, ये वाला पैटर्न है जिसमें आपका आ रहा है A A B A B C, but वो, अ, जो है पिरामिड पैटर्न में नहीं आ रहा। अगर इसकी बात करें तो ये वाला कैसे आ रहा है, क्योंकि देखिए ये पता ही है आपको, जैसे हो सकता है आपने पहले किया हो या नहीं भी किया, तो जैसे आई की वैल्यू ए है तो ए है तो और यहाँ पर सी है तो I A is less than C, या ए का स्काई कोड कितना होता है, कोड कितना होता है 65 होता है, सी का कितना होगा 67, जो कैपिटल्स हैं, क्योंकि स्मॉल ए का तो 97 होता है। ये आगे आगे बढ़ते जाते हैं, जैसे क्या कैपिटल ए का 65 है तो कैपिटल बी का 66 होगा, कैपिटल सी का 67, ऐसे। तो ए का जो कोड है वो 65 और सी का जो कोड है 67। या अगर आप सिंपल लेके चलें तो ए जो है वो सी से छोटा है, मतलब पहले आता है, तो इट इज़ ट्रू, अंदर आया कंट्रोल, और जे को भी ए मिल गया, और ए इज़ लेस देन और इक्वल टू ए, क्या ये ट्रू है? इक्वल टू तो है, लेस देन नहीं है, तो 65 इज इक्वल टू 65, ट्रू है तो अंदर आया percentage C C J, J में कितना पड़ा है 65 पड़ा है, तो उसका जो कॉरस्पॉन्डिंग करेक्टर होगा वो प्रिंट हो जाएगा। फिर यहाँ पे करेगा जे प्लस प्लस, जब यहाँ पे जे प्लस प्लस करेगा तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, जब वो जे प्लस प्लस करेगा तो वैल्यू हो जाएगी इसकी, ठीक है, जे प्लस प्लस में इसकी वैल्यू हो जाएगी two, mean sorry B, B mean sixty six, तो यहाँ पे करेगा sixty six is less than sixty seven, sorry sixty six is less than sixty five, false हो गया क्योंकि आई में 65 पड़ा है, दैट इज ए, फॉल्स होकर कंट्रोल बाहर आ गया, बैक स्लैश एन, कर्सर यहाँ से कहाँ आ जाएगा, ऊपर आ जाएगा। अब ऊपर आ जाएगा, यहाँ पर लिखा है आई प्लस प्लस, आई की वैल्यू कितनी हो गई यहाँ पर, बी हो गई, पहले ए थी, B less than C, true है, कंट्रोल नीचे आया, तो क्या हुआ, J is equal to A, J is equal to A, J is less than और इक्वल टू आई, तो जे की वैल्यू ए है और A less than equal to I, क्या ये ट्रू है? ट्रू है तो कंट्रोल नीचे आएगा, print F percentage C J, J में कितना पड़ा है, अभी तो ए पड़ा है तो ए प्रिंट हो गया फिर से, जे प्लस प्लस हुआ उसकी वैल्यू बी हो गई, आई में बी पड़ा है तो B is equal to B, true नीचे आया, यहाँ पर बी प्रिंट हो गया। फिर जे प्लस प्लस हुआ सी हो गया, आई में बी पड़ा है, C is not less than B, या 67 is not less than 66, false होकर बाहर आ गया, बैक स्लैश एन कर्सर यहाँ से नेक्स्ट लाइन पर आ जाएगा। फिर ए बी सी, क्योंकि अगली बार जब आई प्लस प्लस हुआ तो आई की जो वैल्यू है वो कितनी हो जाएगी, वो सी हो जाएगी, तो सी ऐसे करते ही तीन बार प्रिंट होगा। पर हमें जो चाहिए, हमें चाहिए पिरामिड पैटर्न वाला। तो हमने क्या किया, यहाँ पर एक ट्राई की कि यहाँ पर हमने यहाँ पर स्पेस दे दिया एक, और इसको चलाया। तो अभी भी क्या हो रहा है? ये ऐसे आ रहा है। तो हमें एक लूप एक्स्ट्रा और चाहिए और वो है स्पेसिस के लिए। तो एक और वेरिएबल हम ले लेते हैं, यहाँ पर ले लिया हमने के फॉर मान लो हमने यहाँ पर ले लिया के इज इक्वल टू मान लो वन ले लिया and k is less than और इक्वल टू थ्री एंड यहाँ पर ले लिया के प्लस प्लस। पर यहाँ पे ध्यान रखना, ये तो आएगा नहीं, ये इस पर डिपेंड करेगा कि, कि पहले हमें कितने स्पेसेस चाहिए। तो यहाँ पर यहाँ पर ए बी सी से काम कर रहे हैं तो यहाँ पर भी ए बी सी से ही काम होगा। दूसरा इसके अंदर हम क्या लिखेंगे, प्रिंट एफ और डबल कोट्स में स्पेस दे देंगे और यहाँ पे आएगा सेमी कॉलन। जैसे हम चलाएंगे तो ऐसे आ रहा है। तो हम यहाँ पर ये स्पेस वाला हाँ फंडा अपना रहे थे। तो यहाँ पर जो k is equal to one दिया, यहाँ पे हमें ये वन नहीं चाहिए, हमें कुछ ऐसा चाहिए कि पहली बार वो ज़्यादा बार चले, तीन बार चले या दो बार चले। तो हम यहाँ पर कैपिटल बी कर देंगे और यहाँ पर कर देंगे ग्रेटर देन और इक्वल टू, यहाँ पर कर देंगे आई और यहाँ पर हो जाएगा आपका के माइनस माइनस। देखते हैं क्या ये तरीका सक्सेसफुल हुआ है। हाँ, तो A A B A B C आ तो रहा है और इसको आउटपुट को मैच करें आप वहाँ पर, तो आप देखें आपको यही आउटपुट चाहिए थी। ठीक है, अब यहाँ पे क्या आ गया, आई जे के। तो यहाँ पे है for I is equal to A. बस हमने क्या चेंज किया है, सिर्फ एक तो यहाँ पर हाँ एक स्पेस भी देना पड़ेगा, अगर आप स्पेस नहीं देंगे यहाँ पर तो ये इस तरह से आएगा। ये स्पेसेस, ये जो स्पेसेस आ रहे हैं यहाँ पर, ये इसकी वजह से आ रहे हैं, ये जो आपने केवल लूप लगाई है। और उसके बाद जब हम यहाँ पर बीच में स्पेस चाहते हैं इनके, तो यहाँ पर स्पेस देना पड़ेगा। हाँ, ये ध्यान रखना कि जो स्पेस आप दे रहे हैं ये डबल कोट्स से पहले देना है, डबल कोट्स के बाद में उसका कोई फ़र्क नहीं पड़ता जो आप डबल कोट्स के बाद में देते हैं। ये देखिए, तो हम क्या करेंगे, A A B A B C, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो जैसे आपने पहले देखा कि लूप चली, बस यहाँ पे एक्स्ट्रा ये हुआ। आप देखें अगर आप आई की वैल्यू ए है और A less than C true है, नीचे आया तो के की वैल्यू बी है और आई में ए पड़ा है, तो बी जो है वो ए से बड़ा है, ट्रू है तो अंदर आया, तो एक स्पेस प्रिंट हो गया। ठीक है, एक स्पेस प्रिंट हो गया, तो जो कि ये है यहाँ पर। उसके बाद के माइनस माइनस हुआ, जब के माइनस माइनस हुआ तो के की वैल्यू हो गई, जो पहले बी थी अब वो ए हो गई। अब A is equal to A, ये भी सही है, तो यहाँ पे एक और स्पेस प्रिंट हो गया, दूसरा स्पेस।
फिर इसके बाद जो है वो के माइनस माइनस हुआ, फिर वो हो गया ए से कम चला गया, मतलब सिक्सटी फाइव से कम चला गया, ठीक है। और आई में कितना पड़ा है ए, तो ए से कम मतलब ए का कोड है सिक्सटी फाइव, तो आई जो के है वो हो गया सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर जो है is never greater than the sixty five और not equal to sixty five, तो ये फॉल्स होके बाहर आ गया कंट्रोल। और आपको ये जो है उसके बाद J is equal to A, अभी प्रिंट कुछ नहीं हुआ, दो स्पेसेस प्रिंट हुए हैं सिर्फ। J is equal to A, A less than equal to I, I में कितना पड़ा ए, ट्रू हो गया क्योंकि A is equal to A, true नीचे आया। परसेंटेज सी जे, जे में कितना पड़ा है आपका ए, तो ए प्रिंट हो गया यहाँ पर, ये देखिए सबसे ऊपर। फिर उसके बाद स्पेस भी प्रिंट हुआ एक, बट वो स्पेस आपको यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा। जे प्लस प्लस हुआ, जे की वैल्यू होगी बी, आई में ए पड़ा है, ये हो गया यहाँ पर फॉल्स क्योंकि जे में बी, बी आ गया, B is less than A no. Control जो इस फॉर लूप से बाहर आया और बैक स्लैश एन कर्सर यहाँ से यहाँ नेक्स्ट लाइन पर आ गया। फिर ये ऊपर गया और यहाँ पे आ गया आपका आई प्लस प्लस। जब यहाँ पे आई प्लस प्लस हुआ तो आई की जो वैल्यू है वो कितनी होगी, आई प्लस प्लस हुआ तो आई की वैल्यू होगी यहाँ पर, जैसे पहले थी आपकी ए, अब होगी B, B less than C, true नीचे आया, के में बी पड़ा है तो आई में बी पड़ा है तो B is equal to B, ठीक है, B is equal to B, true है, नीचे आया, एक स्पेस प्रिंट हो गया ये वाला। के माइनस माइनस हुआ, वो कितना हो गया ए हो गया। ए जो है क्या बी से बड़ा है, नहीं, क्या उसके बराबर है, नहीं, फॉल्स होके बाहर आ जाएगा। J is equal to A, J less than equal to I, I में कितना पड़ा बी, तो अब ये लूप दो बार चलेगी क्योंकि एक चलेगी ए के लिए परसेंटेज सी जे, तो वो जे की जगह वो क्या, क्या प्रिंट करेगा, एक स्पेस तो आ ही चुका है पहले, फिर क्या प्रिंट करेगा, ए प्रिंट करेगा और फिर स्पेस आ जाएगा बीच में ये। तो इस तरह से जो है आपका ये पिरामिड वाला पैटर्न जो है आप ये by using this ASCII codes ये प्रिंट कर सकते हैं। Thank you very much, thanks by CompuHelp.